नमस्कार, इजी होम टेप्स चैनल में आपका स्वागत है, मैं संतोष चोहान, आज हम बनाने जा रहे हैं मुठिया मूम फली की गजग, जिसको की घर में बनाना बहुत ही आसान है, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, यहाँ पे मैं ले रही हूं 50 ml पानी और इसमें डालू यानि 500 ग्राम गुड़, और गुड़ को हम लो मीडियम फलेम पर मेल्ट करेंगे, फलेम हाई मत कीजेगा, और गुड़ जब आप खरीते हैं तो गुड़ आप दाने वाला गुड़ खरीतना जो दानेदार होता है, जिस गुड़ को हम फोड़ते हैं और फोड़ते ही पकाना है, करेक्ट पांच मिनट तक पकाईएगा 500 ग्राम गुड तो मैं टाइम के अकॉर्डिंग आपको बता रही हूं कि परफेक्ट गुड आपका पकर कितनी देर में तयार हो जाएगा तो पांच मिनट आप गुड को पकाईएगा लो फ्लेम पर और देखें पांच मिनट बाद में चक कर रही हूं तो गुड बिलकुल विकहर रहा है, क है तो तार की तरे खिçãoड हहा है यह देखिए इस तरह से तो इस तरह से हमारा गुड़ नहीं होना चाहिए अब यह गुड़ को पकाते हुए कम से कम आठ नौ मिनट हो चुके हैं और इसमें अब मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून घी जब 7-8 मिनट हो जाएं गुड़ को पकते हुए तो वन टेबल स्पून घी डालेगा तो इससी जो आपकी जो गजक है वो काफी शाइनिंग वाली बनेगी शाइन आ जाएगी गजक में तो वन टेबल स्पून घी डालेगा अब देखिए अब हम गुड़ को चेक करते हैं दस मिनट हो गए है मुझे उससे पकाते हुए तो आप देख रहे होंगी कि जब मैं डाल रही हूं तो बिल्कुल भी ये नीचे फैल नहीं रहा है थंडे पानी में डालेगा और अब इस लगे तो समझे आपका गुड़ तैयार हो गया है गजक बनाने के लिए अब मैंने डाली है इसमें वन टेबल स्पून सौंफ और वन टेबल स्पून सोंट ड्राइ जिंजर पावडर होता है सोंट जिसे कहते हैं अब दोनों को मिला देंगे फ्लेम लो है बिल्कुल और अब हम डालेंगे इसमें मूमफली तो जितनी मूमफली लेनी है उतना ही गुड़ लेना है तो ये रोस्टेड मूमफली है आप घर में लाकर भी रोस्ट कर सकते हैं दाने पर मैंने मार्केट से रोस्टेड ही लिए है फ्लेम बिल्कुल लो है और मूमफली और तो हम गैस को कर देंगे बंद अब दोनों मिल चुके हैं गैस बंद है और यह केवल एक मिनिट रखने के बाद ही एक दो मिनिट रखने के बाद ही बस इसको आशे आप शेप दे देना रफली शेप देनी होती है मार्केट में आपने देखा होगा कि बिल्कुल जो मुठी आप शेप होती है तो इस तरह से शेप आप बना सकते हैं क्योंकि यह ज्यादा इजी रहता है अगर आप इसको जमाएंगे तो थोड़ा कट करने वगार हमें जो पहली बार बना रहे हैं तो उनको दिक्कत आएगी तो देखिए आवाज आप सुन पा रहे होंगे काफी क्रिस्पी बनी है बस गुड़ का हमें द्याहन रखना है कि गुड़ हमारा परफ्रेक्ट तरीके से पक जाए तो मुठिया मुंग फोली की गज़क हमारी बन कर तयार है वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजेगा और इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद